लाखों लोग जिनके दीवाने हैं, एक झलक पाने के लिए घंटों लाइन में खड़े रहते हैं, चाहे धूप हो या बारिश। प्यार से उन्हें बागेश्वर सरकार कहते हैं। हम बात कर रहे हैं बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर पंडित dhirendra krishna shastri की, जो मोक्ष की नगरी गया में इस वक्त मौजूद हैं। उनका कार्यक्रम चल रहा है, लाखों लोग अभी भी उनसे मिलना चाहते हैं। ज्ञान की भूमि में आप आए हैं, बिहार से एक नाता जुड़ गया है आपका, लगातार आ रहे हैं, कैसा लगा इस बार आकर?
बिहार हमारी आत्मा में है, रंग रंग में है और मोक्ष की भूमि और ज्ञान की भूमि गया है। हम अपने परिकर के साथ में लगभग 200 लोगों के साथ में एक पारिवारिक अनुष्ठान के लिए यहाँ पर आए हुए हैं, जिसमें त्रिपिंडी श्राद्ध, भागवत का मूल पारायण हो रहा है, आचार्य लोग हैं, तो उन सब परिवारजनों के साथ में उस अनुष्ठान के लिए हम आए हैं। 2 दिन के लिए आए थे, आज हमारी रवानगी है, वापस हम धाम जा रहे हैं। बिहार हमारे लिए एक प्रतीक ऐसा है कि यूँ मान के चलो कि दूसरा बागेश्वर है बिहार।
पटना आए थे तो असीम प्यार मिला था, ऑस्ट्रेलिया से भी आपने इसका जिक्र किया था, विदेशी भूमि से कर्ज है बिहार का, ये कर्ज कैसे चुकाएँगे?
बार बार आकर। <laughs>
लेकिन आ नहीं पा रहे हैं, कथाओं का इंतजार लोग कर रहे हैं कि बाबा कब आएँगे, कब उनकी कथा होगी, कब दिव्य दरबार लगेगा।
कुछ ऐसी परिस्थितियाँ प्रकट हो जाती हैं जिन परिस्थितियों के कारण हमें लगता है कि किसी को हमारे कारण कष्ट ना होवे, प्रशासन को कष्ट ना होवे, प्रशासन शासन के लोगों को कष्ट ना होवे, यहाँ के जो हमारा परिकर है वो बहुत सरलता से मिल पावे और बहुत सहजता से मिल पावे, पर उसकी ऐसी अभी भूमिका बन नहीं पा रही है, इस कारण से अभी थोड़ा सा, लेकिन बहुत जल्दी अब हम बिहार में कथा करने आ रहे हैं।
कथा करने आ रहे हैं। अ, अभी आप गया आए हैं, आपने जैसा कि कहा कि 200 आपके परिवार हैं जिनका त्रिपिंडी श्राद्ध हो या फिर तर्पण पिंडदान के लिए यहाँ पहुँचे हैं, लेकिन अभी भी बाहर लंबी कतारें हैं आपसे मिलने के लिए। कल रात भी आप लोगों से मिलते रहे, पूरी रात आप सोए नहीं, फिर भी कई लोगों का कहना है कि बाबा को स्टारडम हो गया है, <laughs> बाबा इंतजार करा रहे हैं।
लोगों का अपना काम कहना है, अब वो अपनी परिस्थिति से देखते हैं, उनकी स्थिति से दृष्टि से देखना सही है, पर अगर वो हमारी स्थिति पे आकर के बैठेंगे तो उन्हें लगेगा कि नहीं गुरुजी ठीक कर रहे हैं, क्योंकि हमें कथा भी करनी, हमें लोगों को भी मिलना, जो 200 परिवार आए हैं उनको भी मिलना, ब्राह्मणों को भी मिलना, हमें अपना अनुष्ठान भी करना, अपनी विधि भी करनी, फिर बाहर जाना, उसी में कुछ मरीज लोग मिल जाते हैं, गंभीर लोग मिल जाते हैं, उनको भी मिलना, शासन प्रशासन के लोग भी आ जाते हैं, उनको भी अगर भाव ना दो तो उनके भी मुँह फूल जाते हैं, वो भी लड्डू लेके घूमने लगते हैं। तो हमारे सामने परिस्थितियाँ बहुत विकट हैं, क्योंकि ये लोग हम सब लोग हमारे निकट नहीं है ना, इसीलिए उनको लगता है कि स्टारडम है, और उनका सोचना ठीक भी है। हमारी जिंदगी में ना स्टारडम था ना है, जो हम कल थे वो आज हैं और ऐसे ही जीवन भर रहेंगे। कहने वालों ने तो लोगों ने राम को भी नहीं छोड़ा, तो क्या कहा जाए। और हर आदमी अपनी परिस्थिति के हिसाब से बोलता है, जिसका काम नहीं होगा वो पाखंडी कहेगा, जिसका काम होगा वो जय जयकार करेगा।
जिससे हम मिल लेंगे वो कहेगा गुरुजी बहुत अच्छे, जिससे ही नहीं मिलेंगे वही गाली। पर 24 घंटे से 26 घंटे तो हो नहीं सकते। एक दिन में आप कितने लोगों को मिलेंगे? तो परिस्थितियों से अगर नजदीक कोई आएगा तो शायद वो समझ पाएगा।
कुछ लोग कह रहे हैं कि पैसे लेकर दरबार लगा रहे हैं गया में। आप
अभी हमने दरबार तो नहीं लगाया है और पैसे अभी लिए नहीं है, जो कह रहे हैं उनसे जरूर लेंगे।
समझ नहीं पा रहे हैं वो।
<laughs> उनको समझ कम है, बुद्धिहीनता है। हम बिहार में किसी भी प्रकार का, भारत में कहीं भी हम धन लेकर के दरबार लगाते ही नहीं। यहाँ पर आए हैं हम एक पिंडदान के कार्यक्रम के लिए, त्रिपिंडी श्राद्ध के लिए, भागवत का मूल पारायण हो रहा। बागेश्वर धाम के धाम से जुड़े हुए 200 लोग आए हैं। उन्होंने यहाँ रहने की रसीद कटवा रखी है, इस रिसोर्ट में रहने की। इसमें जो कमरे हैं, हॉल है, ब्राह्मणों की दक्षिणा है, सामग्री है, भंडारा है, भोजन की व्यवस्था है, उसकी उन्होंने रसीद कटवा रखी है। उस रसीद के बेस पे वो यहाँ रह रहे हैं। हम केवल अपने एक अनुष्ठान के लिए आए हुए हैं, पर वो बागेश्वर धाम के थ्रू आए हैं, तो हमारी जिम्मेवारी है उनसे मिलने की। बस इतनी भूमिका है। ना समझी है, उनका कहना दरबार लग रहा, दरबार लगता तो हम पैसे लेके क्यों लगाते? पर पैसे लेके लगा कर ना ही होता तो गया जी में दरबार क्यों लगाते, दिल्ली बंबई में लगाते, विदेशों में लगाते, थोड़ा और मोटा पैसा लेते, दस पचास हजार क्या लेते, दस पचास लाख लेकर के दरबार लगाते, शायद वो भी कम होता।
लोग देने के लिए भी तैयार होंगे।
हाँ, और लोग दे भी देते, कोई बड़ी बात थोड़ी। हमारा उद्देश्य धन कमाना नहीं, धर्म धंधा नहीं, पर मुंह चलाने वालों को कौन रोक सकता है। हाथी चले बाजार, कुत्ते भौंके हजार।
ऐसा नहीं लगता है कि देश, जिस देश में हम रहते हैं, सनातन धर्म पर, जो सनातन के लिए काम करता है उन पर, धर्म गुरुओं पर तुरंत लोग उसके खिलाफ हो जाते हैं, उनकी सहायता कम करते हैं लेकिन खिलाफ जल्दी हो जाते हैं।
मानसिकता ऐसी बन गई है इनको, इनका ब्रेन वॉश ऑलरेडी हो चुका है भारत के सनातनियों का। इन्हें अपने लोगों में ज्यादा कमी और दूसरों में ज्यादा अच्छाई दिखाई देती है, अपने धर्म में ज्यादा कमी, दूसरे मजहब में ज्यादा अच्छाई दिखाई देती है। इन्हें चादर और फादर के पास जाने में मजा आता है, पर अपने, हाँ,
लगता है कि इनके लिए कुछ कानून बनना चाहिए ऐसे लोगों की।
कानून क्या बनेगा? समुदाय बहुत है, भीड़ बहुत है, कानून तो नहीं बनना चाहिए, पर इनके अंदर कानून होना चाहिए कि एक दूसरे की रिस्पेक्ट करना समझें, सामने वाले की परिस्थिति को समझें, सामने वाले की स्थिति को समझें, सामने वाला किस स्थिति से। अब हम रात भर नहीं सोए, अब कोई अगर सात बजे आ जाए कि नहीं नहीं हम तो खड़े हैं दो घंटे के मिलो, तो अब सामने वाले की भी परिस्थिति, उसका शरीर ही है, मशीन नहीं है। दूसरी बात, वो आपके लिए ही जी रहा है, थोड़ा सा आराम करेगा तो वो आपको ज्यादा दिन तक मिल पाएगा, नहीं तो जल्दी शरीर से खत्म हो जाएगा। शरीर तो एक मशीन है, वो परिस्थितियां समझते नहीं है। इनको सिर्फ हुटिंगबाजी आती है, इनको सिर्फ बयानबाजियां आती हैं, क्योंकि इनको दो फायदे मिलते हैं, ये टीआरपी भी ले लेते हैं, ऐसी बातें बोलकर कि ये टीवी पे भी आ जाते हैं। दूसरा, समाज में इनका ऐसा मानना है कि हम ऐसा बोल रहे हैं तो हम पढ़े लिखे हैं, ये इनकी मूर्खता है।
अभी शंकराचार्य अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती पटना पहुंचे थे, गौरक्षा के लिए वो भारत यात्रा कर रहे हैं। इस दौरान उन्होंने कहा कि जो गौरक्षा करेगा एक कानून होना चाहिए, क्योंकि देश एक, वोट एक, तो कानून भी एक होना चाहिए गौरक्षा के लिए। क्या लगता है?
उचित है, गौ माता हमारी माँ है। अगर हम उसे माँ कहते हैं तो हमारा परम कर्तव्य है कि उसकी रक्षा के लिए कानून तो बने, पर लोगों के लिए भी हम कहेंगे कि लगभग कितना तीस करोड़ गौवंश होगा इस भारतवर्ष में, लगभग सौ करोड़ हिंदू परिवार तीस करोड़ गोवंश को नहीं रख पा रहे हैं। ये देश का दुर्भाग्य है। ये सब हम हिंदुओं की जिम्मेदारी। इसलिए हमने आज से पांच साल पहले नारा दिया था, गौशाला नहीं हो पाए, एक हिंदू एक गाय।
उन्होंने कहा कि गौरक्षा की बात तो हम कर रहे हैं, लेकिन बीजेपी सबसे ज्यादा विरोध कर रही है। आपको क्या लगता है?
हम उनके विषय पे कह नहीं सकते, वो शंकराचार्य हैं, भगवान है। अब बड़े बड़े के मामलों में हमारे जैसे छोटे बछड़े बेचारे क्या बोलेंगे।
एक महत्वपूर्ण सवाल, क्योंकि अभी छिड़ा हुआ ये बहस, तिरुपति बालाजी का प्रसाद, जो प्रसाद सबसे ज्यादा पवित्र मानी जाती है और उसमें ही ऐसी अशुद्धि पाई जाए, क्या करना चाहिए? दोषियों को क्या कार्रवाई करनी चाहिए?
पहली बात तो भारत सरकार को सभी मंदिरों को सनातन हिंदू बोर्ड के अधीन करना चाहिए, क्योंकि आस्तिक आदमी और आस्थावान व्यक्ति भगवान की सेवा का देखभाल बड़े दायित्व, बड़ा अच्छे तरीके से कर सकता है, दायित्व का निर्वहन कर सकता है। हमारे सेवादार हमारे जो पास रहते हैं वो बहुत अच्छे से हमारी विधि को कर सकते हैं। हमें जानते हैं कि अब चाय चाहिए, अब पानी चाहिए। कोई गैर आदमी आ जाएगा तो वो दो चार दस दिन तो विचलित रहेगा कि अब हम क्या मांग रहे हैं, उसे चाहिए देना क्या है। इसी प्रकार आस्थावान और धार्मिक व्यक्ति अगर वहां की देखभाल प्रशासन में रहेंगे तो निश्चित रूप से वहां की पवित्रता बनी रहेगी। तो भारत को तत्क्षण सनातन हिंदू बोर्ड बना देना चाहिए। जब वक्फ बोर्ड है, हमारे मध्य प्रदेश में अभी मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने जैन बोर्ड की घोषणा की, तो सनातन हिंदू बोर्ड भी हो सकता है। एक देश में दो लहजे का स्वभाव क्यों? एक लहजे का स्वभाव, उनका बोर्ड हो सकता तो हमारा भी हो सकता, क्योंकि हम भी तो इसी देश के नागरिक हैं, हम भी तो इसी देश के हैं, हम भी तो वोट ही देते हैं, हम लोग तो गालियां तो देते नहीं। तो सनातन हिंदू बोर्ड भी होना चाहिए। दूसरी बात, ये बहुत प्रायोजित तरीके से वर्तमान में सभी मंदिर, सभी तीर्थ, सभी धर्मगुरु, सभी आचार्यों पर प्रायोजित तरीके से षड्यंत्र किए जा रहे हैं। हिंदुओं को जात पात ऊंच नीच को छोड़कर वैमनस्यता को त्याग कर एक होने का संकल्प लेना चाहिए।
अभी यात्रा भी करने वाले हैं आप, पद यात्रा। आपने घोषणा की कि बिहार में भी पद यात्रा करेंगे, बिहार में कब होगी वो यात्रा?
अभी हमारी चार यात्राएं पूर्व संकल्पित हैं। पहली पदयात्रा 21 नवंबर से 29 नवंबर तक है। जात पात और भेदभाव को मिटाने के लिए हम 160 किलोमीटर पैदल चलेंगे।
और जिनसे हम मिल नहीं पाते, जो अभी आपको कमेंट्सबाजी कर रहे थे कि बाबा का स्टारडम आ गया, उस स्टारडम को खत्म करने के लिए हम गांव-गांव जाकर के लोगों को गले लगाएंगे। शायद इनके मुंह पर तमाचा लगे, खैर इनको कोई फर्क नहीं पड़ना है, मोटी चमड़ी के लोग होते हैं, लेकिन हम अपना संकल्प, हम अपना दायित्व पूर्णतया निर्वहन करेंगे। अभी हमारा एक संकल्प बाकी है, वो जिस दिन पूरा हो जाएगा तो हम थोड़े स्वतंत्र होंगे। कैंसर हॉस्पिटल अभी वो बन नहीं पा रहा, अभी हमारा एक काम है जिसकी हाँ, उसके लिए हम संकल्प करने वाले हैं, भूमि पूजन करने वाले हैं, और अभी वो बन नहीं पा रहा।
इस शिवरात्रि में जिसकी नींव रखने वाले हैं।
वो जैसे ही बन जाएगा हम थोड़े स्वतंत्र हो जाएंगे, फिर हम पदयात्राएं ज्यादा करें। दूसरी पदयात्रा हम दिल्ली से वृंदावन की, तीसरी लखनऊ से अयोध्या की, चौथी वेल्लूर से तिरुपति बालाजी की, पांचवी या छठवीं पदयात्रा हम बिहार में करेंगे।
आपने कहा कि एक महत्वपूर्ण जो कार्य है आपका कैंसर हॉस्पिटल, उसके बाद आप थोड़े स्वतंत्र होंगे, तो क्या उसके बाद विवाह करेंगे?
<laughs> आ, विवाह का तो जब माताजी पिताजी आज्ञा दे देंगे तब कर लेंगे।
आपने कई बार कहा है कि माता की माता की चाहत है।
हाँ, उनकी इच्छा है, उन्होंने दो तीन बार टोका भी, थोड़े से हम ही माँ को प्रार्थना कर लेते हैं, ये वाला संकल्प दो तीन काम रह गए हैं। हम हाँ, बंधन में कई बार आ, अब भगवान की इच्छा होगी तो जो भी वो लीला करेंगे तो वो तो ठीक है, निर्वहन करना ही है, पर हमें लगता है कि हम देश के लिए, राष्ट्र के लिए हैं, सनातन के लिए हैं, सौ करोड़ हिंदुओं के लिए हैं। उन्होंने हमको बहुत बड़ी जिम्मेवारी दे रखी हिंदुओं ने, बड़ी आशा के साथ, बड़ी जिम्मेवारी के साथ। हम कदम कदम बहुत झाड़ फूंक के चलते कि हमसे कोई भूल ना हो जाए। अगर हमसे कोई भूल हो गई तो सौ सालों तक कोई महात्माओं पे भरोसा नहीं करेगा। तो हमारी जिम्मेवारी बहुत बड़ी है, उसका निर्वहन करना यूं मान के चलो कि बहुत धार, बड़ी खरी धार पर चलने जैसा है तलवार की।
तो विवाह तो करेंगे ना, ये तो तय है।
ये तो तय है।
इसके पहले आप पटना में आए थे और एक वर्ल्ड रिकॉर्ड आपने जिक्र किया, कैसा था वो पल?
अद्भुत था। बिहार में तो हर चीज अद्भुत ही होती है, यहाँ आए तो ये भी अद्भुत ही है। बिहार में भाव बहुत है, माँ जानकी की भूमि है ना, माँ जानकी माताओं के अंदर ममत्व तो ज्यादा होता है, उनके अंदर जल्दी मोह उत्पन्न होता, ममत्व उत्पन्न होता, अति अपनापन बिहार से हमारा है। हम धाम भी जाते हैं तो बिहार के लोग हमको मिलने आते हैं, अति प्रसन्नता। सबसे ज्यादा लगाव हमारा किसी प्रदेश से बिहार से है। और हमको कभी भगवान चाहा, अगर ऐसे तो वैसे तो हम चाहते हैं कि हर जन्म हमें बागेश्वर बालाजी मिले, पर धोखे से भगवान कभी कहें कि नहीं, नहीं दूसरी जगह अगर तुम दो रूपों में होना चाहो तो कहाँ, तो एक बिहार।
तो बिहार,
<laughs>
बिल्कुल बिहार में जन्म लेना चाहेंगे आप।
हाँ, अगर वैसे तो हम बागेश्वर धाम में, पर भगवान कहे कि दो रूपों में अगर तुम जन्म लेना चाहो तो दो रूपों में दूसरा रूप कहाँ होगा, तो हम दुनिया में बिहार चुनेंगे। दुनिया में, भारत में नहीं, हम दुनिया में बिहार।
दुनिया में इतना लगाव है बिहार से।
इतना बहुत ममत्व है। जब पहली बार आए थे तब से ही हमारा फिर ममत्व वो वो एक होता है अपनापन। हाँ। यहाँ के लोगों ने जो अपनापन हमें दिखाते हैं, हमें अपनेपन के साथ आ, मिलते हैं, उस अपनेपन के साथ उनका प्रेम उमड़ता है। बिहार में हमारे लिए बिहार में बहार है।
बिल्कुल। तो बागेश्वर सरकार हमारे साथ थे, जिन्होंने साफ तौर पे कहा कि हमारे लिए बिहार में बाहर है। अगर दूसरी जन्म मिलती है बागेश्वर धाम के अलावा कहीं मौका मिले जन्म लेने का, तो वो बिहार में ही जन्म लेंगे। स्टारडम नहीं है, अभी भी ये बिल्कुल वही बाबा हैं। साफ तौर पे कह रहे हैं घर घर जाएंगे, गांव-गांव, गली-गली घूमेंगे और अपने भक्तों से मिलेंगे। कैमरामैन अजय दुबे के साथ विनीता मिश्रा, News18 गया।